संत्रास ग्यारह। संत्रास, अवचेतनवाही उपन्यास, MadanMohan Tarun के द्वारा लिखित एवं उन्हीं के द्वारा पठित। सारी घटनाओं के ऊपर बाढ़ का पानी छाया हुआ है। कहीं कोई घटना पानी के उस छोर पर दिख जाती है, कहीं इस छोर पर, कहीं घटना विहीन। हर लहर एक दूसरे के विरुद्ध एक जुलूस है। पानी में लोग फटे, जुटे, दर के परिवर्तनशील चारों ओर दिखाई पड़ते हैं। हम सबों के बीच पानी की एक मोटी परत पड़ी हुई है। वह क्षण भर बैठो पास, आओ कुछ बात करें, जैसी संभावनाओं को सार्थक करना चाहता है। किंतु नन्हे नन्हे भूखंड ऊपर तैरता पानी, भूखंड और ऊपर तैरता पानी उसे कहीं एक होने नहीं देता। वह हर जगह अपने आप से ही धोखा खा जाता है। बिना भंग खाए ना तो वह पत्नी से प्रेम पूर्वक बातें कर पाता है, न बच्चों के साथ खेल पाता है, न मन के गालों पर उभरे बजबजाए हरे खाल जख्म की पीड़ा को दिखा पाता है। साधारण होना अपने आप में एक असंगति है। जब भी वह भंग खा, खाए नहीं होता तब तब वह अपने आप को अकेला पाता है। उसके चारों ओर मोटी पुस्तकों की गहरी दीवार है। उसके बीच वह और उसके बाहर की दुनिया, बाहर की कोई आवाज़ नहीं आती। यदि कोई आवाज़ आ भी जाती है तो उसके प्रति कर्कश हो जाता है। बस बस, अब नहीं, वह थक गया है। इससे भी अधिक वह अपनी एक रास्ता से उबासी अनुभव करता है। आधुनिक सृजन का कोई भी पृष्ठ साबुत नहीं साबुत नहीं, चनका हुआ, जिससे समन्वय का चेहरा कई कई संदर्भों और टुकड़ों में बटा दिखाई देता है। कोई भी तस्वीर अपने आप में पूरी नहीं है। वह संबंध निराकार, चारों ओर से टूटे बदरंग और उसके बीच वह वह खंडित आकृतियों के बीच एक और खंडित आकृति है। आदमी हमेशा दूसरों की आँखों से देख रहा है, लेकिन वह मान्यता कितनी झूठी है, कितनी खोखली हो गई है। समन्वय का यह सूत्र कितना दरक गया है। वस्तुतः वह एक माखौल है, वह एक बूढ़े बोहेमियन लेखक की कल्पना। खुद को एक में देखना कठिन हो गया है। हर दर्पण टूट गया है, टुकड़ा टुकड़ा हो गया है, खंडित। वह ऊब कर भंग का गोला खा लेता है। अब भी उवास और एक घंटे का भयावन भयावना एक युग। अब उस पर भंग का असर हो गया है। उसे कुछ और बड़ा गोला लेना पड़ता है। संभव है अफीम के बाद वह विष खाना शुरू कर दे। और अब एक हरी खुमारी उसके मस्तिष्क में तन रही है। उसके भीतर कोलाहल उभर रहा है। बहुत से लोग उतरते जा रहे हैं। उसकी पत्नी हंसती हुई, खासकर वह हँसी जो पहली बार उतर आई थी। वह भीड़ के सामने खड़ा है, भाषण देता हुआ, खुद को खोलता हुआ। अब उजला दयार, किताबें, एक झुरझुरा चेहरा, यथार्थ भाग, भागा, मन किताबों से उलझा हुआ, खुद को सबों से तोड़ता हुआ एक बर्बाद प्रतिभा उसके मस्तिष्क में एक रही चकराहट होती है, वह क्या करे? उस दिन अध्यात्म पर चर्चा हुई थी। तमक कर बड़े भैया ने कहा था, आँख मूंदो, तुम ईश्वर को देख लोगे। किंतु चेष्टा करके भी वह ईश्वर को नहीं देख सका। उसने देखा था उसके भीतर एक गंभीर समुद्र, कोलाहल कर उमड़ता समुद्र, टूटे आईनों में बिखरा हुआ पूरा युग और हर चेहरा और मौत, जन्म, समस्या, एक झुरझुरा चेहरा, एक टूटी हुई ज़िंदगी और कुछ नहीं, कुछ भी नहीं, तब तब वह क्या करे? सिर्फ़ एक अज्ञात अस्तित्व, मोटी दीवार पुस्तकों की, बाहर टूटी दुनिया, टूटा आईना, इस अधीर अनुपेक्षणीय सत्य को कैसे समझा जाए? वह कैसे अपनी ज़िंदगी को निकाल लाए? उस औरत के फूले पेट में कुछ भी तो हो सकता है। ईंट, पत्थर, राक्षस। अजनबी सी चीज़ एक बच्चा, एक फूला पेट आदमी ही जानता है। वह उदास हो गया। उसका पूरा अस्तित्व एक गहरे संभावित विस्फोट से कांपने लगा। अपने तेज और अपने अस्तित्व की स्थापना के लिए उसने झूठ का आश्रय लिया। पिछले कई महीनों से उसकी रचनाएँ धन्यवाद पूर्वक वापस होती रही हैं। उसका मन अजीब संगीन संकट से घिर गया है। वह वह और उसके साथ वाला आदमी कैसा था? जब तक अपने चेहरे पर पूरा मुखौटा टांग नहीं लेता, तब तक वह कुछ बोल नहीं सकता। विस्फोट हुआ है, फिर भी हम लोग हंसकर एक दूसरे से बातें कर लेते हैं। यह परंपरा सिद्ध है, गोया आदि है। ठीक, आखिर इसकी क्या ज़रूरत थी? बातें यूँ भी चल सकती हैं। सुनिए, आप राजनीति की बातें करते हैं तो बड़े ओछे नज़र आते हैं। जब आप साहित्य की बातें करते हैं तो बच्चे नज़र आते हैं। स्त्री और स्त्री, उसका, उसने देखा कि उसका प्रतिद्वंदी हार चुका है एक काल्पनिक युद्ध में। फिर उसे लगा कि वह भाग रहा है यथार्थ की टक्कर से, यथार्थ की टक्कर। एक अजीब अंदर द्वंद्व की सार्थकता में सारा माहौल सांस ले रहा है। एक दम तोड़ता माहौल, एक दूसरे से दूसरे को काटता, हाँफता, टूटता माहौल, उसके बीच वह स्वयं पहुंचकर सबसे पहले वह खाना खाएगा, फिर भाइयों के साथ ताश खेलेगा, फिर सोएगा, खूब सोएगा और वह जीत गया है। यूँ यूँ होती है व्यूह रचना। वह अपनी गर्दन तानता है, लगता है उसके भीतर कुछ हो रहा है, कुछ टूट रहा है, कोई चीज़ चल रही है, शायद घुटन या ऐसी ही कोई चीज़, शायद अपनी जुदाई का भय। हर आदमी कफन ओढ़ कर सोया है, अस्पताल, हर आदमी, कोई किसी से नहीं बोलता, चुप और बाहर निकलते हुए लोग, कटी टांगों वाले, घायल, बेचैन। सचमुच हम सभी अपने भाग्य खो चुके हैं। हम कहाँ जा रहे हैं? हम अंधेरे कुएँ में चल रहे हैं। कुहासा, गहरी से गहरी जागृति में सजग और गहरी निद्रा में से युक्त हर किसी के दरवाज़ा, हर किसी का दरवाज़ा वह सुंदरी खटखटा रही है। उसके पीछे सभी के सभी चले जा रहे हैं। कोई अपने को नहीं रोकता। वह शहर वीरान हो रहा है, वीरान। लगा कि उसके ऊपर लंबे काले डैने फैलाए हुए सामुद्रिक पक्षी उड़ते चले जा रहे हैं, सारे शहर पर छा गए हैं। क्रां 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 आवाज़ें दरवाजे उनकी चोंच से टूट रहे हैं, वे दीवारें छेद रहे हैं। वे वे वे, सिर्फ वे ऊपर आकाश पर घिरे हैं। एक काला सन्नाटा, तीखी आवाज़ों से भरा सन्नाटा उसके ऊपर छा रहा है और नीचे उनके अंदर वह है। क्या, कहाँ, क्या, हम सभी तो शायद क्रां क्रां क्रां। ग्यारह, MadanMohan Tarun.